54 साल के हो चुके हैं सलमान और अब भी कुंवारे हैं। कई बार तो सलमान की शादी के कार्ड तक छप गए, लेकिन शादी नहीं हुई। सलमान खान जब से Bollywood में आए हैं उन्हें कई दफा प्यार हुआ, कई हसीनाएं आईं और गईं और सलमान के खाते में वही 100 दर्द छोड़ गईं। कभी सलमान ने धोखा दिया तो कभी सलमान को धोखा मिला और कोई भी रिश्ता शादी तक नहीं पहुंच पाया। सलमान के साथ ऐश्वर्या राय बच्चन और कटरीना कैफ की प्रेम कहानी की बहुत चर्चा है, लेकिन सलमान की जिंदगी में कई और लड़कियां भी आईं। दिलीप कुमार की भतीजी शाहीन, संगीता बिजलानी, सोमी अली से भी रहा सलमान का रिश्ता। सलमान का नाम स्नेहा उल्लाल, दिया मिर्जा, जरीन खान, महक चहल से भी जुड़ा। फिलहाल सलमान खान का नाम यूलिया विंतूर के साथ जुड़ रहा है। Bollywood में आने से पहले सलमान दिलीप कुमार की भतीजी शाहीन के प्यार में थे। शाहीन 90 के दशक में Bollywood की कई फिल्मों में दिखी थी। सलमान खान और शाहीन के बीच कॉलेज के जमाने से प्यार था। शाहीन ने सलमान की फिल्म मैंने प्यार किया के लिए ऑडिशन भी दिया था, लेकिन शाहीन फिल्म में फिट नहीं हो पाई और भाग्यश्री ने मार ली बाजी। सलमान और शाहीन एक साथ Bollywood में आए थे। सलमान और शाहीन की लव स्टोरी आगे नहीं बढ़ पाई। 1997 में शाहीन की शादी एक्टर सुमित सहगल से हो गई। संगीता बिजलानी। संगीता बिजलानी और सलमान खान की लव स्टोरी शुरू होती है 1987 से, जब सलमान मॉडलिंग किया करते थे। उस वक्त वो संगीता बिजलानी के बॉयफ्रेंड के तौर पर जाने पहचाने जाते थे। 80 के दशक में संगीता स्टार थी। संगीता की बदौलत उस दौरान वो कई एड में भी देखे गए। सलमान को मॉडलिंग का काम दिलवाती थी संगीता। करीब 5 सालों तक संगीता बिजलानी के प्यार में रहे सलमान। दोनों ने शादी का फैसला कर लिया। सलमान और संगीता के शादी के कार्ड्स तक छप गए थे, लेकिन इसी दौरान सलमान की जिंदगी में आ गई एक पाकिस्तानी लड़की। वो लड़की थी सोमी अली। सोमी अली की खातिर सलमान ने संगीता से शादी नहीं की। इस बात का खुलासा खुद सलमान ने करण जौहर के शो कॉफी विद करण में किया था। बिग बॉस सीजन 9 में भी उन्होंने बताया था कि कैसे शादी के कार्ड छप जाने के बाद वो संगीता से नहीं कर पाए थे शादी। बाद के दिनों में संगीता ने अजहरुद्दीन से शादी कर ली थी और सलमान खान की जिंदगी में एक के बाद एक कई नाम शामिल होते रहे। सलमान खान सोमी अली। कहते हैं फिल्म मैंने प्यार किया में सलमान को देख पाकिस्तान की सोमी अली सलमान की इतनी बड़ी दीवानी हो गई कि वो इंडिया आ गई। 1991 में सोमी अली मियामी से सीधा मुंबई आ गई। उस वक्त 15 साल की सोमी का सिर्फ एक ही मकसद था, सलमान खान से शादी करना।
सोमी ने न्यूयॉर्क टाइम को दिए इंटरव्यू में कहा था, 15 साल की उम्र में आपको नासमझी का लाइसेंस मिल जाता है। मैं उसकी दीवानी थी और उससे मिलने के लिए मैंने फिल्में ज्वाइन की। सलमान के करीब आने के लिए सोमी ने सबसे पहले अपना फोटोशूट करवाया। वो Bollywood फिल्में पाने की कोशिश कर ही रही थी। इसी दौरान सलमान को भी अमेरिका से आई अपनी उस दीवानी की खबर मिली और उन्होंने सोमी को फोन किया। सलमान भी अपने लिए सोमी की ये दीवानगी देख उनसे ज्यादा दिनों तक अनजान नहीं रह सके। अब सलमान का नया प्यार सोमी थी। करीब 8 सालों तक चला सोमी अली और सलमान खान का अफेयर, लेकिन 1998 में सलमान का दिल सोमी की बजाय किसी और के लिए धड़कने लगा। फिल्म हम दिल दे चुके सनम के सेट पर सलमान अब ऐश्वर्या से आंखों की गुस्ताखी कर रहे थे। सोमी को इसकी खबर लगी, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सलमान और ऐश्वर्या का अफेयर शुरू हुआ तो सोमी का दिल टूट गया। सलमान से झगड़े बढ़ने लगे। सोमी खुद को ठगा हुआ महसूस कर रही थी। कहते हैं एक दिन दोनों के बीच ऐश्वर्या को लेकर जबरदस्त बहस हुई और फिर बात इतनी बढ़ गई कि सलमान ने एक रेस्टोरेंट में सोमी के सिर पर कोल्ड ड्रिंक की पूरी बोतल उड़ेल दी। इसके बाद तो सोमी एक दिन के लिए भी इंडिया में नहीं रुकी। उसी रात वो अमेरिका लौट गईं। सलमान खान ऐश्वर्या। सोमी सलमान की लाइफ से गई तो शायद उन्हें इस बात का दुख भी नहीं हुआ होगा, क्योंकि अब उस लड़की के सपने देख रहे थे सलमान, जिसकी ब्यूटी की चर्चा इंडिया में नहीं ऑल ओवर the world हो रही थी। सलमान और ऐश्वर्या अब हर फिल्मी पार्टी, अवार्ड फंक्शंस और इवेंट्स पर साथ नजर आने लगे। ऐसा लगने लगा कि अब ऐश्वर्या और सलमान शादी कर लेंगे, लेकिन 4 साल बाद ही इस मोहब्बत में चोट खा गए सलमान। कहते हैं ऐश्वर्या को लेकर बहुत पॉजिटिव हो गए थे सलमान। जब झगड़े बढ़ने लगे तो ऐश ने मीडिया को लेटर लिखकर ये बयान दिया कि सलमान से उनके सारे रिश्ते टूट चुके हैं। सलमान को अपनी गलती समझ में आई, लेकिन तब तक बहुत देर हो चुकी थी। सलमान खान कटरीना। साल 2004 में सलमान की लाइफ में एक नया चैप्टर खुला। ऐश्वर्या से जो दिल टूटा था उसे अब कटरीना संभाल रही थी। सलमान का दिल उनसे उम्र में करीब 20 साल छोटी कटरीना पर आ गया था। लंदन से आई कटरीना सलमान की बहन अलवीरा की फ्रेंड थी। घर की एक पार्टी में मेहमान बनकर आई थी कैट, और फिर सलमान कटरीना के दोस्त ही नहीं गॉडफादर भी बन गए। 7 सालों तक कटरीना सलमान की लाइफ में रही। साल 2012 में शादी का वादा भी हुआ था। खान परिवार भी कैट में अपनी होने वाली बहू को देखने लगा था, लेकिन उसी दौरान फिल्म अजब प्रेम की गजब कहानी के सेट पर कटरीना रणबीर के प्यार में पड़ गईं और सलमान की शादी होते होते रह गई।
Salman Khan, Iulia Vantur. पिछले कई सालों से सलमान खान के साथ अक्सर नजर आती हैं यूलिया वंतूर। यूलिया वंतूर रोमानिया की मशहूर टेलीविजन एक्ट्रेस और होस्ट हैं। सलमान से यूलिया की मुलाकात डबलिन में हुई थी। सलमान वहां फिल्म बॉडीगार्ड की शूटिंग के लिए गए थे। सलमान और यूलिया एक बार मिले तो फिर बहुत अच्छे दोस्त बन गए। सलमान किसी रोमानियन ब्यूटी को डेट कर रहे हैं, इसका खुलासा भी जल्द ही हो गया। सलमान के साथ हर वक्त नजर आती हैं यूलिया, लेकिन यूलिया से वो शादी करेंगे या नहीं, ये तो देखने वाली बात होगी। Bureau report, E24।